हेलो बच्चों, बच्चों हमारे इस चैप्टर में अभी तक हम न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड के बारे में देख चुके हैं। क्या क्या हम कवर कर चुके हैं इसे एक बार देख लेते हैं। अभी तक हमने न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड क्या है इनके बारे में पता कर लिया। डी एन ए की संरचना कैसी होती है, डी एन ए की संरचना हमने देख ली है। उसमें कौन कौन से बंध उपस्थित हैं डी एन ए के अंदर। आपको दो प्रकार के बंध मैंने बताए थे डी एन ए के अंदर। एक एन ग्लाइकोसाइडिक बंध होता है जो कि वन टू वन या वन टू नाइन हो सकता है। एक मैंने आपको बताया था फॉस्फोएस्टर बॉन्ड, अगर वो दो है तो उसे बोलेंगे फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। तो यहाँ पे हम बंध के बारे में भी चर्चा कर, कर चुके हैं, कौन कौन से बंध, एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, और इसके अलावा कौन से बॉन्ड के बारे में, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। ठीक है, ये बंध हम जान चुके हैं कि कहाँ कहाँ पे उपस्थित होते हैं। हमने वॉटसन एंड क्रिक की भी बात करी, क्योंकि वॉटसन एंड क्रिक ने कौन सा मॉडल दिया था, double helix model. Watson and Crick ने दिया था डबल हेलिक्स मॉडल, द्विकुंडलन मॉडल, इसको भी हम देख चुके थे, डबल हेलिक्स मॉडल। और बाद में हमने बात की थी चारगाफ रूल की। चारगाफ रूल चारगाफ रूल क्या कहता है, अब इसके बारे में हम डिटेल में देख लेते हैं। उससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस लगा लेते हैं कि चारगाफ रूल के ऊपर क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम चारगाफ रूल के बारे में देख रहे हैं। ठीक है, चारगाफ रूल क्या है, ये चारगाफ ने दिया, वैज्ञानिक का नाम है चारगाफ का नियम। चारगाफ ने बताया कि किसी भी डी एन ए में, किसी भी डी एन ए की यदि हम बात करें जो कि डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है, वहां पर प्यूरीन की मात्रा पायरिमिडीन के बराबर होती है। किसी भी डी एन ए की बात करें तो डी एन ए में अगर वो डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है तो वहां पर प्यूरीन की मात्रा किसके बराबर होती है, पायरिमिडीन के बराबर होती है। इनके कहने का मतलब है कि ए जी बराबर किसके है, सी टी के। अब यदि मैं इसे अपॉन में लेके आती हूँ तो भी ये क्या हो जाता है, A plus G upon C plus T बराबर वन। ठीक है, तो दोनों की मात्रा हमेशा कैसी रहती है, एक रहती है। लेकिन अगर मैं आर एन ए की बात करूं तो आर एन ए पे ये चारगाफ रूल नहीं लगता। अगर सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए है तो वहां पर भी ये रूल नहीं लगेगा। ये रूल सिर्फ कहाँ लगेगा, अगर आपका डी एन ए कैसा है, डबल स्टैंडर्ड डी एन ए, वहीं पर ये रूल लगेगा। ये पॉइंट क्लियर है आपको।
अब यहां पर प्यूरीन की मात्रा किसके बराबर है? पायरिमिडीन के बराबर है। तो अगर मैं ऐसे लिखती हूं A बराबर T, तो ये क्या सही है? A क्या है? प्यूरीन है। T क्या है? पायरिमिडीन है। तो A बराबर T सही है? हाँ बिल्कुल सही है। अगर मैं इसको A के अपॉन T में लाके लिख दूं और बराबर वन कर दूं तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। या इसे मैं T upon A लिख दूं तो भी तो सही है, ठीक। उसी प्रकार से G बराबर C क्या है? देख के बताओ जरा, G क्या है? क्या है G? बताओ G क्या है? तो G भी तो प्यूरीन है और C क्या है? पायरिमिडीन है। तो प्यूरीन और पायरिमिडीन की मात्रा समान है, बिल्कुल समान है। तो G और C को ऐसे लिख दिया जाए और ऐसे लिख दिया जाए तो भी सही है, और C और G को ऐसे लिख दिया जाए तो भी क्या है? सही है। तो ये सारे चारगाफ रूल को ही बता रहे हैं, ठीक है। तो आप चारगाफ रूल को जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करें तो इस चीज का ध्यान रखें कि प्यूरिन की मात्रा किसके बराबर है? पायरिमिडीन के बराबर है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछे जाते हैं? मान लीजिए एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि किसी कोशिका के अंदर, किसी कोशिका में कोई भी कोशिका है और कोशिका के डी एन ए में, ठीक है, किसी भी कोशिका के डी एन ए में साइटोसिन की मात्रा, साइटोसिन की मात्रा यहाँ प्रतिशत में दी है, साइटोसिन की मात्रा पंद्रह प्रतिशत है, ठीक है। तो बाकी के क्षारक की प्रतिशतता बताइए। जो बाकी के क्षारक है, बाकी के क्षारक क्या होंगे? बाकी के क्षारकों की प्रतिशतता आपको बतानी है, बाकी के क्षारकों की प्रतिशतता बताइए। चलिए बताइए। जब आप देख रहे हो तो वीडियो को आप पॉज करो और पॉज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। आप सॉल्व करो फिर मैं सॉल्व करती हूँ, ठीक है। सॉल्व कर लिया आपने? चलो, सी की वैल्यू यहाँ पे कितनी दी हुई है? Fifteen percent. हमें ये पता है कि जितनी मात्रा यहाँ पे सी की होगी उतनी ही मात्रा किसकी होगी? जी की होगी। जी अगर सी की मात्रा यहाँ पे पंद्रह है तो जी की मात्रा भी कितनी होगी? पंद्रह प्रतिशत। क्लियर? और ये भी पता है कि अगर A plus T plus G plus C ये बराबर हंड्रेड परसेंट होता है और जीसी की वैल्यू पता है, तो हमेशा आराम से आप एटी की वैल्यू निकाल सकते हो। ऐसे ही क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाते हैं आपसे। यहाँ पे किलो बेस पेयर आपसे इकाई बदल दी जाएगी या मेजरमेंट बदल दिया जाएगा, लेकिन क्वेश्चन वही रहता है। आपको मात्रा निकालनी होती है, ए की मात्रा, टी की मात्रा, थोड़ा सा मैथमेटिकल हो जाता है, लेकिन neet में हमारे क्वेश्चंस आसान ही पूछे जाते हैं। <coughs> मैंने यहाँ पे वैल्यू चेंज कर दी है। आ, मेरे ख्याल से दो हज़ार पंद्रह ए आई पी एम टी में ये क्वेश्चन पूछा गया था, जहाँ पे साइटोसिन की मात्रा सत्रह प्रतिशत थी, हमने यहाँ पे पंद्रह प्रतिशत ले ली, तो वैल्यू बदल जाती है, क्वेश्चन वही रहता है। ठीक, तो अगर सी और जी की मात्रा यहाँ पे कितनी हो रही है, सी और जी की मात्रा यहाँ पे है थर्टी परसेंट, तो अब आपको रिमेनिंग तो पता लग गया कि एटी की मात्रा यहाँ पे कितनी है, सिक्सटी परसेंट। कितनी है, सिक्सटी है क्या, सेवेंटी परसेंट। कितनी होगी, सेवेंटी परसेंट, क्योंकि सेवेंटी प्लस थर्टी कितना हो जाता है, हंड्रेड। तो जब आपको सेवेंटी परसेंट यहाँ पे क्या मिल गया, ए प्लस टी, तो आप ए की भी मात्रा बता सकते हो और टी की भी मात्रा बता सकते हो। बताइए, बता सकते हैं? तो ए की मात्रा यहाँ पे कितनी होगी, थर्टी फाइव परसेंट। ठीक है, टी की मात्रा यहाँ पे कितनी होगी, थर्टी फाइव परसेंट। ये आ गया आपका आंसर। इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्वेश्चन अगर इस प्रकार से आ जाता है तो आप इसे आसानी से सॉल्व कर देंगे, राइट। अब क्वेश्चन यहाँ बदल चुका है। क्वेश्चन पूछा गया है इस प्रकार से, देखो बच्चों, अगर क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाए कि किसी डी एन ए में या किसी आनुवांशिक पदार्थ में, किसी आनुवांशिक पदार्थ में डी एन ए की मात्रा, ठीक है, किसी आनुवांशिक पदार्थ में डी एन ए की मात्रा, यहां पर किसी आनुवांशिक पदार्थ में क्षारकों की क्षारकों की प्रतिशतता दी गई है। क्या दी गई है? ए की मात्रा यहाँ पे दी गई है थर्टी फाइव परसेंट, टी की मात्रा दी गई है थर्टी परसेंट, जी की मात्रा दी गई है फिफ्टीन परसेंट, सी की मात्रा दी गई है यहाँ पर फाइव परसेंट। अब आप बताइए इसे देखकर कि आपका जो आनुवांशिक पदार्थ है वो क्या है। आनुवांशिक पदार्थ बताना है इसे देखकर। क्या वो डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है? क्या ये डबल स्टैंडर्ड आर एन ए है? क्या ये सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए है? क्या ये सिंगल स्टैंडर्ड आर एन ए है? ठीक है, इन्हें देखकर आपको बताना है। चलिए देख के बताइए आप।
देख लिया आपने, ठीक है। अब हम देख लेते हैं, डी एन ए दिया हुआ है, डबल स्टैंडर्ड डी एन ए। आप ये देखिए डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है तो प्यूरीन की मात्रा किसके बराबर होती है, पायरिमिडीन के बराबर होती है। और आप देख रहे हो कि यहाँ पे प्यूरीन और पायरिमिडीन की मात्रा क्या समान है, बिल्कुल नहीं है। तो ये डबल स्टैंडर्ड डी एन ए तो नहीं है। अब बात करें क्या ये आर एन ए है, आर एन ए में तो थायमिन होता नहीं है, यहाँ पे थायमिन दिया हुआ है तो ये भी नहीं होगा। क्या ये सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए में यहाँ पर प्यूरीन की मात्रा पायरिमिडीन के बराबर नहीं होती। आर एन ए तो बिल्कुल नहीं होगा, अभी अभी मैंने आपको बताया, क्योंकि आर एन ए में क्या होता है, यूरेसिल होता है और यहाँ पे क्या है, थायमीन है। तो इस तरह से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ये है चारगाफ का रूल। यहाँ तक क्लियर है आपको? अगर क्लियर है तो आगे चलते हैं। आगे हम देखेंगे बेस रेशियो। कई बार स्टूडेंट चारगाफ के नियम में और बेस रेशियो में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो अभी हम तुलना कर लेते हैं। चारगाफ का नियम बेस रेशियो या फिर क्षारक अनुपात से किस प्रकार से भिन्न है। इसे मैं इरेज कर रही हूँ यहाँ पे। अब आप देखिए बेस रेशियो, बेस रेशियो जिसे हम बोलते हैं क्षारक अनुपात। देखो क्षारक अनुपात क्या होता है, यह जातीय विशिष्ट होता है। ध्यान रखना कि यह जातीय विशिष्ट होता है, हर जाति के लिए यह विशिष्ट होता है और इसे रिप्रेजेंट किया जाता है A plus T upon G plus C से। बच्चों आप उधर देखिए, ये क्या है आपका A plus G upon C plus T, right, बराबर एक है। ये क्या है आपका चारगाफ रूल है। ए जी से याद रखो, ए जी, ये चारगाफ का रूल है, ठीक। च आ रहा है, ऐसे भी याद रख सकते हो अगर थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाते हो, बार बार आप भूल जाते हो इसे, तो आप ऐसे याद रखेंगे वहां पे च आ रहा है, च, और यहाँ पे क्या आ रहा है ये ज, तो ए के साथ में यहाँ पे क्या आ रहा है ज। इधर देखिए, आपको वैसे भी याद हो जाएगा जब मैं आपको ये बताऊंगी। तो ए प्लस टी है अपॉन जी प्लस सी है, और ये क्या है यहाँ पर कांस्टेंट है। ये क्या है, कांस्टेंट है किसी भी जाति के लिए। ये किसी भी जाति के लिए क्या है, कांस्टेंट है, या ये स्थायी है, ये बदलता नहीं है, ये स्थायी है, ये कांस्टेंट है।
अब इसे कैसे आप समझोगे कि बेस रेशियो क्या होता है? देखिए, डी एन ए दो प्रकार के देखने को मिलते हैं। हमें ये पता है दो प्रकार की कोशिकाएं हैं, एक प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, एक यूकैरियोटिक कोशिका है। प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका दोनों आपस में कैसे भिन्न है, इस चैप्टर की शुरुआत में मैंने वो आपको बता दिया, राइट। अब प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका एक दूसरे से कैसे भिन्न है? यहां पर दो प्रकार के डी एन ए देखने को मिलते हैं। ऐसा डी एन ए, ऐसा डी एन ए, ये देखिए, ये डी एन ए बना रही हूं मैं आपके सामने, ये डी एन ए है, राइट। इस डी एन ए में ए के सामने यहाँ पर टी है, टी के सामने ए है, फिर जी के सामने सी है, सी के सामने जी है, और टी के सामने अगेन यहाँ पर, टी के सामने अगेन यहाँ पर ए है। अब मेरे को देख के बताइए इसमें किस क्षारक युग्म की मात्रा ज्यादा है, कौन सा नाइट्रोजन बेस यहाँ पे ज्यादा है, इसे देख के बताइए। हाँ, आपको दिख रहा है कि यहाँ पर एक दो तीन, तीन क्या है यहाँ पर नाइट्रोजन क्षारक एटी है, और दो क्या है यहाँ पे जीसी है। तो इसमें एटी की मात्रा ज्यादा है, करेक्ट, किससे? जीसी से। एटी की मात्रा किससे ज्यादा है? जीसी से। तो ये डी एन ए किस प्रकार का हो गया? एटी प्रकार का डी एन ए। ये डी एन ए कौन से प्रकार का हुआ? एटी प्रकार का डी एन ए ये हो गया, एटी प्रकार का डी एन ए, एटी प्रकार का डी एन ए, राइट। अब इसका बेस रेशियो आप निकालिए। बेस रेशियो कौन से फॉर्मूले से निकालोगे? इसी फॉर्मूले से निकालोगे। बेस रेशियो आप निकालोगे तो आप देख रहे हो कि तीन यहाँ पे क्या है, तीन है आपके यहाँ पे एटी, राइट। दो क्या है यहाँ पे जीसी, तीन यहाँ पे क्या है एटी, दो क्या है यहाँ पे जीसी। बोलो दिख रहा है या नहीं है? देखो आप, दिख रहा है ना। तो अब यहाँ पे इसको जब अपॉन में लेके आओगे तो जो वैल्यू आएगी वो एक से क्या आएगी, ज्यादा आएगी। जो भी यहाँ पे वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, एक से ज्यादा, एक से ज्यादा आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, अनुपात एक से ज्यादा। एटी का एटी और अपॉन जीसी का अनुपात, मतलब जो क्षार अनुपात है वो एक से ज्यादा आता है। यदि क्षार अनुपात एक से ज्यादा आता है तो वो कोशिका कौन सी है, यूकैरियोटिक कोशिका है। कौन सी है, यूकैरियोटिक कोशिका है।
तो हम सभी मनुष्य हैं और हमारे अंदर यूकैरियोटिक कोशिका है। तो इस बेस रेशो के आधार पे हम बता सकते हैं कि हमारे डी एन ए में किसकी मात्रा ज्यादा है, एटी की मात्रा ज्यादा है और जीसी की मात्रा क्या है, कम है। इस बेस रेशो को देख के आप बता सकते हो, ठीक है, कि हमारे पास में यूकैरियोटिक कोशिका है और यूकैरियोटिक में हमारे पास एटी की मात्रा ज्यादा होती है और जीसी की मात्रा कम होती है। अब आप दूसरा I am sorry तो अब आप दूसरा प्रकार देख लो। ये देखा आपने, अब आप दूसरा देख लीजिए। आपके सामने एक और यहाँ पे मैं डी एन ए बना रही हूँ, इसको यहाँ पे इरेज कर रही हूँ। देखो आप, अब मैंने एक और डी एन ए आपके सामने बनाया है और इस डी एन ए में देखिए जी के सामने सी है, सी के सामने जी है, फिर यहाँ पे ए है, ए के सामने टी है, टी के सामने ए है और फिर सी के सामने यहाँ पर जी है। अब इस डी एन ए को आप देखिए, डी एन ए को देख के बताओ कि किसकी मात्रा ज्यादा है। हाँ बिल्कुल, G plus सी की मात्रा ज्यादा है A plus T से, राइट। G plus सी की मात्रा ज्यादा है A plus T से। तो ये कौन से प्रकार का डी एन ए हुआ? यह हुआ जीसी प्रकार का डी एन ए। ये कौन से प्रकार का डी एन ए हुआ? जीसी प्रकार का डी एन ए, क्योंकि इस डी एन ए में किसकी मात्रा ज्यादा है? जीसी की मात्रा ज्यादा है। अब इसका बेस रेशियो आप निकाल के देखिए, तो बेस रेशियो में आप ऊपर क्या लोगे? एटी लोगे। एटी कितने हैं? दो, और जीसी कितने हैं? तीन। अब आप अपॉन में करके इसकी वैल्यू निकालो और वैल्यू क्या आएगी? एक से कम। बेस रेशियो की वैल्यू क्या आएगी? एक से कम। आप निकाल के देखो, ये आपका काम है। अगर अगर यहाँ पे टू अपॉन थ्री करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी? एक से कम। यदि एक से कम इसकी वैल्यू आती है, इसका जो क्षार अनुपात है वो एक से कम आता है, तो ये कोशिका कौन सी है? प्रोकैरियोटिक कोशिका है। यह कोशिका कौन सी है? प्रोकैरियोटिक कोशिका है। अब प्रोकैरियोटिक किसमें किसमें होती है? जीवाणुओं में होती है। तो जीवाणुओं में हम कौन से प्रकार का डी एन ए बोलेंगे? जब हम सेल biology पढ़ते हैं तो वहां पर भी हम देखते हैं कि जीवाणुओं में कौन से प्रकार का डी एन ए होता है? जीसी प्रकार का डी एन ए होता है। वहां पे जीसी ज्यादा होते हैं, एटी कम होता है। तो यहाँ पर एक बेस रेशो के आधार पे आप ये बता सकते हो कि ये जो जाति है यह कौन सी है। मान लीजिए मनुष्य की बात करें तो मनुष्य में जब मनुष्य के डी एन ए का बेस रेशो निकाला जाता है और ये बेस रेशो निकल के आता है वन पॉइंट फाइव, ठीक है, वन पॉइंट फाइव।
तो ऐसा नहीं है कि अलग अलग मनुष्य का बेस रेशियो हम निकालने बैठेंगे, बिल्कुल नहीं। मानव जाति के हर मानव का बेस रेशियो कितना होगा? One point five. Clear? तो ये है बेस रेशियो, और बेस रेशियो इस प्रकार से चारगाफ नियम से अलग है। क्लियर है ये आपको? दो प्रकार के डी एन ए आपको बता दिए, ठीक। अब यहाँ पर हम बात करेंगे डी एन ए के विन्यास की, क्योंकि डी एन ए की ही बात कर रहे हैं अभी हम। हमने चारगाफ रूल देख लिया, हमने बेस रेशियो देख लिया, और अब हम डी एन ए के विन्यास की बात कर रहे हैं। इतना आपको क्लियर हो गया तो मैं इसे इरेज कर देती हूँ। चलिए अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डी एन ए का विन्यास। डी एन ए के विन्यास की बात कर रहे हैं बच्चों। यहाँ पर दो प्रकार के डी एन ए हैं, एक है बी डी एन ए और एक होता है जेड डी एन ए। हम जिस डी एन ए की बात कर रहे हैं वो बी प्रकार का डी एन ए। ध्यान रखना कि हम जिस डी एन ए की बात कर रहे हैं वो बी प्रकार का डी एन ए है, ठीक है। और इस बी प्रकार के डी एन ए में जो घूर्णन होता है, यह घूर्णन दक्षिणावर्त दिशा में होता है। कौन सा? दक्षिणावर्त दिशा में। इसी के उल्टा एक और डी एन ए होता है जिसके बारे में हम चर्चा नहीं कर रहे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि दक्षिणावर्त मतलब दक्षिण दिशा में जिसकी घूर्णन हो रही है, वामावर्त जिसकी मतलब उत्तर दिशा में क्या हो रही है, कॉइलिंग हो रही है। तो बी के जस्ट अपोजिट होता है यहाँ पे वामावर्त, जिसे जेड प्रकार का डी एन ए कहा जाता है। जेड प्रकार का डी एन ए, राइट। जेड प्रकार के डी एन ए में घूर्णन देखने को मिलता है वामावर्त दिशा में। कौन से में? वामावर्त में। क्लियर है ये? वाटसन और क्रिक ने जिस डी एन ए के बारे में बताया था वो बी प्रकार का डी एन ए था। कौन से प्रकार का डी एन ए? बी प्रकार का डी एन ए। तो अभी फिलहाल आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है, ठीक। अब यहां पे मैं स्ट्रक्चर बना रही हूँ डी एन ए की, जिससे कि हम डी एन ए के विन्यास को पहचानेंगे। मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में भी कि डी एन ए की संरचना आपको इस प्रकार से बनानी है जैसे मैं बना रही हूँ, ठीक वैसे ही आपको बनानी है, ठीक। ऐसा तो नहीं है कि neet एग्जामिनेशन में स्ट्रक्चर नहीं बनानी होती, लेकिन जब आप आगे की क्लास में जाओगे तो वहां तो बार बार डी एन ए आएगा, तो गलती नहीं करनी। neet के अलावा और एग्जाम में तो आपको बनाना ही है स्ट्रक्चर। तो आप देख रहे हो कि ये डी एन ए है और इस डी एन ए में कुंडलन हो रहा है। इस डी एन ए में क्या हो रहा है? कुंडलन।
और यहां पर ये जो कुंडलन हो रहा है, तो ये एक कुंडलन की मैं बात कर रही हूं, ये एक कुंडलन, ये एक कुंडलन यहां से यहां तक का है, ठीक है, ये एक कुंडलन यहां से यहां तक का है, क्लियर है। और मैंने आपको कल ही बताया था कि इस कुंडलन में यहां पर इसे आप हाफ कर दो तो ऊपर का जो कुंडलन होता है ना, ऊपर वाले हेलिक्स में या ऊपर वाले पार्ट में, इसमें पांच नाइट्रोजन क्षारक युग्म होते हैं। पांच नाइट्रोजन क्षारक युग्म की बात कर रही हूं मैं, बेस पेयर, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार और ये पांच, पांच ऊपर है और पांच नीचे हैं। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। कुल मिला के कितने हुए? एक कुंडलन में जो एक कुंडलन हुआ है, एक कुंडलन हुआ है, इस एक कुंडलन में कुल मिला के दस क्या है? नाइट्रोजन क्षारक या नाइट्रोजन बेस पेयर है। आप समझ गए ना, पेयर का मतलब क्षारक युग्म, ठीक है, क्षारक युग्म। दस नाइट्रोजन क्षारक युग्म है, ठीक है। अगर दस नाइट्रोजन क्षारक युग्म है तो सिर्फ नाइट्रोजन क्षारक की संख्या बताइए, नाइट्रोजन क्षारक की संख्या कितनी होगी एक कुंडलन में? इस एक कुंडलन में नाइट्रोजन क्षारक की संख्या कितनी होगी बता सकते हो ना? बीस। कितनी होगी? बीस। यदि पेयर दस है तो नाइट्रोजन क्षारक कितने होंगे? बीस होंगे या नहीं होंगे? बिल्कुल। अब ये भी कल बताया था कि एक नाइट्रोजन क्षारक, ये एक नाइट्रोजन क्षारक और दूसरे नाइट्रोजन क्षारक युग्म के मध्य दूरी कितनी है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम। कितनी है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम। यहां पर ये इस तरह से बता देती हूं तो ज्यादा आपको समझ में आएगा। ये फॉस्फेट है, ये शुगर है, ठीक है, और ये बेस है, ठीक, एक ही बना रही हूं मैं। फिर ये फॉस्फेट है, फिर ये शुगर है और ये बेस है, ठीक। तो इन दोनों के मध्य दूरी कितनी है, इसको जोड़ दूं क्या मैं, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। चलो मैं इसको जोड़ देती हूँ, शुगर से फॉस्फेट को जोड़ देती हूँ ये। तो इन दोनों के मध्य दूरी कितनी है, अभी बताया ना आपको, बताओ कितनी है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम। कितनी है? तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम।
तो यहाँ पर दस नाइट्रोजन क्षारक युग्मक है, दस नाइट्रोजन क्षारक युग्मक है। तो इस पूरे कुंडलन की लंबाई कितनी हो जाएगी? इस पूरे कुंडलन की जहां पे ये घूर्णन हुआ है उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। कितनी हो जाएगी? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। आपको किससे मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे? तीन पॉइंट चार को मल्टीप्लाई करना है दस से, तो आपकी वैल्यू क्या आ गई? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। चौंतीस एंगस्ट्रॉम क्या है? एक हेलिक्स की, ठीक है, एक कुंडलन की लंबाई है। एक कुंडलन की लंबाई कितनी है? चौंतीस एंगस्ट्रॉम। इतना क्लियर हुआ। अब यहाँ पर जो टर्निंग हो रही है, हर बेस पेयर पे टर्निंग हो रही है। देखो आप ये ये यहाँ से टर्न हो रहा है, फिर यहाँ से टर्न हो रहा है, फिर यहाँ से, हर लेवल पे टर्निंग हो रही है। और हर लेवल पे जो टर्निंग हो रही है वो छत्तीस डिग्री की है। हर लेवल पे यहाँ पर जो टर्निंग हो रही है ना, ये टर्निंग, यहाँ पे जो कोण बन रहा है ये छत्तीस डिग्री का कोण बन रहा है। कितने डिग्री का? छत्तीस डिग्री का कोण बन रहा है। तो इस पूरे हेलिक्स के अंदर, इस पूरे घूर्णन के अंदर या कुंडलन के अंदर जो कोण बनता है वो कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री। कितना होता है? हाँ, तीन सौ साठ डिग्री। और इसका व्यास, अगर इसके व्यास की बात करें तो इसका व्यास कितना होगा? ये कल ही बताया था मैंने, बीस एंगस्ट्रॉम। कितना बताया था? बीस एंगस्ट्रॉम। ठीक है, अगर नैनोमीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या कर लोगे? टू नैनोमीटर हो जाएगा। अगर यहाँ पे थ्री पॉइंट फोर को, ये जो बताया ना मैंने आपको थ्री पॉइंट फोर, ये थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम, तो थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम को नैनोमीटर में करना है तो क्या कर दोगे यहाँ पे? बताओ आप क्या करोगे, क्या करोगे, क्या आ जाएगा जब आप थ्री पॉइंट फोर को यहाँ पे नैनोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी? जब उसका टू नैनोमीटर आ रहा है तो इसका क्या आ जाएगा <coughs> आपको बताना है, राइट। तो अभी हम यहाँ पे लिख लेते हैं नाइट्रोजन क्षारक कितने हुए? बीस, ठीक है। और यहाँ पे क्षारक युग्मों के मध्य दूरी कितनी हुई? क्षारक युग्मों के मध्य दूरी, मध्य दूरी कितनी हुई है? three point four angstrom, right, three point four angstrom. व्यास कितना है? व्यास कितना है? बीस एंगस्ट्रॉम। और इस पूरे हेलिक्स में या कुंडलन की लंबाई, एक कुंडलन की लंबाई कितनी है?
चौंतीस एंगस्ट्रॉम। तो यदि इस प्रकार से हमें ये पता लग जाए कि डी एन ए में कितने नाइट्रोजन क्षारक युग्म हैं, किसी भी डी एन ए में कितने क्षारक युग्म हैं, तो हम डी एन ए की लंबाई निकाल सकते हैं। यदि आपको किसी डी एन ए की लंबाई का पता करना है कि डी एन ए की लंबाई कितनी होगी, डी एन ए की लंबाई कितनी होगी, तो आप क्या फॉर्मूला लगा दोगे? आसान सा फॉर्मूला है, उस डी एन ए में कितने नाइट्रोजन क्षारक युग्म हैं, ठीक है, बेस पेयर की संख्या, बेस पेयर की संख्या, और इसे आप किससे गुणा कर दोगे, तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉम से गुणा कर दोगे तो आपके डी एन ए की लंबाई निकल के आ जाएगी। ठीक, इस प्रकार से हम डी एन ए की लंबाई निकाल लेते हैं और ये डी एन ए का विन्यास है। अब छोटी सी बात है, आप देखो कि यहाँ पे दो प्रकार के ग्रूव होते हैं। ये आपको दिख रहा है, ये बड़ा ग्रूव है, ये छोटा ग्रूव है। तो जो बैक साइड में यहाँ पे ग्रूव है इसे कहा जाता है माइनर ग्रूव, इसे कहा जाता है माइनर ग्रूव, राइट। और जो इधर की तरफ आपको दिखाई दे रहा है ना, ये बड़ा सा, इधर देखो आप, ये बड़ा सा, इसे हम बोलते हैं मेजर ग्रूव। हालांकि किसी एग्जाम में ऐसा नहीं पूछा जाएगा आपसे, राइट, बट फॉर नॉलेज हमको याद रखना है। तो ये है आपके डी एन ए का विन्यास। ठीक, इतना आप नोट करिए, इतना आप नोट करिए, फिर आगे देखते हैं। चलो, तो नोट कर लिया आपने। बच्चों मैंने आपसे पूछा था कि आप इसे एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करिए, तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम को आपने कन्वर्ट कर दिया नैनोमीटर में, ठीक है। क्या आया होगा आपका answer? Zero point three four आया होगा, ठीक है। अगर मैं इसे नैनोमीटर में कन्वर्ट करूं, इसको कन्वर्ट करूं तो क्या आ जाएगा, टू नैनोमीटर। ये ध्यान रखना है आपका। तो ये विन्यास था। अब यहाँ पे हमारी एन सी ई आर टी में, एन सी ई आर टी के अंदर कुछ सजीवों के अंदर क्षार युग्मों की संख्या दी हुई है, उसे हम देख लेते हैं। इसे मैं यहां से इरेज कर रही हूँ, ये आपको क्लियर हो गया डी एन ए का विन्यास। तो अभी हम कुछ जंतुओं के क्षार युग्म देख लेते हैं, ठीक है, क्षार युग्म जो कि हमारी एन सी ई आर टी में दिए हुए हैं। बच्चों सबसे पहला दिया हुआ है यहां पर साय एक सौ चौहत्तर।
ये वायरस है और ये जो वायरस है ये एक प्रकार का सिंगल स्टैंडर्ड है, ठीक है। ये क्या है? एक प्रकार का सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए है, सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए। और इस सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए में जो नाइट्रोजन क्षारक युग्मों की संख्या है वह लिमिटेड है, ठीक है। वहां पे न्यूक्लियोटाइड है और यहाँ पे इसके न्यूक्लियोटाइड की संख्या कितनी है? Five three five three eight six. ये ध्यान रखना है आपको। और ये कितने हैं? न्यूक्लियोटाइड है। ध्यान रहे कि ये बेस पेयर नहीं है, ये क्षार युग्म नहीं है, ये क्या है? बेस पेयर है, क्योंकि डी एन ए कैसा है? सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए है। तो यहाँ पे ये बेस पेयर यहाँ पे नहीं है, क्या है? न्यूक्लियोटाइड है। इतना क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं। आगे दिया हुआ है लैम्डा फेज के बारे में। लैम्डा बैक्टीरियोफेज है। बैक्टीरियोफेज क्या होते हैं? ऐसे वायरस होते हैं जो कि डी एन ए को क्या करते हैं, सॉरी बैक्टीरिया को क्या करते हैं, संक्रमित करते हैं। ये डबल स्टैंडर्ड है, ठीक है, और इसके पास भी क्या है? डी एन ए है। और इसमें यहाँ पर क्षार युग्मों की संख्या कितनी? अब यहाँ पे बेस पेयर है और ये बेस पेयर कितने हैं? Four eight five zero two, ये इसके बेस पेयर है। बात करें ई कोलाई की, तो ई कोलाई में भी डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है और यहाँ पर four point six into ten की पावर सिक्स यहाँ पर बेस पेयर उपस्थित है। ह्यूमन की बात करें, मनुष्य की दो प्रकार की कोशिकाएं होती है हमारे अंदर, द्विगुणित कोशिका होती है और अगुणित कोशिका होती है। लेकिन अधिकतम सारी कोशिकाएं द्विगुणित है, केवल और केवल युग्मक कोशिकाओं को हटाकर, क्योंकि हमें पता है अंड कोशिका और शुक्राणु कोशिका ही कैसी होती है, अगुणित होती है। तो अगर ह्यूमन सेल की बात करें तो उसमें डबल स्टैंडर्ड डी एन ए है और उस द्विगुणित कोशिका की मैं बात कर रही हूँ, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ द्विगुणित कोशिका, इसी की मैं बात कर रही हूँ। इसमें बेस पेयर की संख्या कितनी है? इसमें बेस पेयर की संख्या है six point six into ten की पावर नाइन बेस पेयर। अब बच्चों आपके सामने ये पूरा फिगर दिया हुआ है और इस फिगर को देखकर आप बताइए कि आप क्या ह्यूमन सेल की लंबाई निकाल सकते हैं? क्या आप ह्यूमन सेल की लंबाई निकाल सकते हो मीटर में, ह्यूमन सेल के डी एन ए की? तो आपके सामने यहाँ क्वेश्चन है कि क्या हम मानव कोशिका की कोशिका के डी एन ए की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं?
वो भी किसमें, मीटर में। वो भी आपको किसमें करना है, मीटर में ज्ञात करना है, मीटर में ज्ञात करना है। किसमें करना है, मीटर में। तो अब आप फॉर्मूला लगा दीजिए। फॉर्मूला आप क्या लगाएंगे यहाँ पे? फॉर्मूला आपको पता है आप किस प्रकार से लंबाई ज्ञात करते हैं। यदि आपको लंबाई ज्ञात करनी है तो आप लंबाई बराबर क्या लिखते हो, संख्या। किसकी संख्या, क्षार युग्मों की संख्या, क्षार युग्मों की संख्या। कुल कितने क्षार युग्मक हैं और उन्हें किससे मल्टीप्लाई करते हो, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम से। अब हमें ये पता है कि हमें एंगस्ट्रॉम की वैल्यू नहीं चाहिए, हमें तो यहाँ पे मीटर में चाहिए वैल्यू। तो अब हमें एंगस्ट्रॉम को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्षार युग्मों की संख्या तो हमें पता है कितनी है, six point six into ten की power nine, six point six into ten की पावर नाइन। और अब हम इसे यहां से एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, three point four into ten की पावर माइनस टेन। और जब लंबाई हम निकालेंगे तो लंबाई कितनी आ जाएगी, अगर आप कैलकुलेट करोगे तो लंबाई यहाँ पे कितनी निकल के आ जाएगी, टू पॉइंट टू, ठीक है, मीटर यहाँ पे इसकी लंबाई आ जाती है। किसकी, ह्यूमन डी एन ए की टू पॉइंट टू मीटर लंबाई आ जाती है। इतना क्लियर है आपको? इतना क्लियर है आपको? इतना अगर क्लियर है तो आप इसे नोट कर लो। हमारी एन सी ई आर टी में एक और क्वेश्चन दिया है, वो भी हम देख लेते हैं। एन सी ई आर टी में क्वेश्चन गिवन है कि एक कोशिका है, उसके डी एन ए की लंबाई कितनी है, one point three six M M उसकी लंबाई दी गई है, ठीक है। उसके डी एन ए की लंबाई कितनी दी गई है, one point three six M M दी गई है। तो आपको ज्ञात करना है कि उस डी एन ए में नाइट्रोजन या क्षार युग्मों की संख्या बताइए। क्षार युग्मों की संख्या आपको बतानी है, ठीक है, क्षार युग्मों की संख्या आपको बतानी है। ये हमारी एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है। तो अब आपके सामने फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है लंबाई आपको यहाँ पे दी गई है, डी एन ए की लंबाई बराबर हम क्या लगाते हैं, बेस पेयर की संख्या, बेस पेयर की संख्या, यही तो हमें ज्ञात करनी है। और किससे मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम से इसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो हमें one point three six mm में दी गई है, one point three six mm में हमें क्या दी गई है, यहाँ पर हमें one point three six mm में हमें यहाँ पे लंबाई दी गई है। तो अब हम इसे किस में कन्वर्ट कर लेंगे, यहाँ पे मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो आ यहाँ पर लंबाई लिख देते हैं one point three six mm और बराबर संख्या आपको ज्ञात करनी है, संख्या आपको ज्ञात करनी है और इसे थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम से मल्टीप्लाई करना है। उससे पहले इसे हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, one point three six into ten की पावर माइनस सिक्स, ठीक है, one point three six into ten की पावर माइनस सिक्स। और यहाँ पे कितना आ जाएगा, three point four into ten की पावर माइनस टेन, कितना आ जाएगा, three point four into ten की पावर माइनस टेन। क्लियर है? यहाँ पे यहाँ पे बच्चों थ्री आएगा, राइट, यहाँ पे कितना आएगा, थ्री। क्लियर, थ्री पॉइंट फोर। यहाँ पे हमने इसे मीटर में कन्वर्ट कर लिया, इसे भी हमने किस में कन्वर्ट कर लिया है, यहाँ पे एंगस्ट्रॉम से इसको हमने कन्वर्ट कर लिया है। थ्री, यहाँ पे थ्री पॉइंट फोर टेन की पावर माइनस टेन में हमें इसने कन्वर्ट कर लिया है मीटर के अकॉर्डिंग। अब संख्या निकालना है तो हम इसे किस में कर देंगे, अपॉन में कर देंगे। Three point four into ten की पावर माइनस टेन, टेन की पावर माइनस टेन। और जब आपका आंसर आएगा, जब आपका आंसर आएगा तो ये आंसर क्या होगा, ये आंसर होगा आपका फोर इंटू टेन की power six, four into ten की पावर सिक्स। ये आपके नाइट्रोजन क्षारकों की संख्या ही है, फोर इंटू टेन की पावर सिक्स बेस पेयर यहाँ पे संख्या निकल के आई है। तो अब आप मुझे देख के बताओ कि ये संख्या आपको किसके समान लग रही है, क्या ये आपको ई कोलाई के समान लग रही है? बिल्कुल। तो आप ये समझ सकते हो कि ई कोलाई का जो डी एन ए है उसकी लंबाई लगभग कितनी होगी, one point three six mm. कितनी होगी, one point three six mm. Clear हुआ आपको यहां तक? आप देख लो एक बार, यहां तक क्लियर है? अगर यहां तक क्लियर है तो आप इसे लिख लीजिए, ठीक है।
तो बच्चों आपने यहाँ पे एन सी ई आर टी का क्वेश्चन ये देख लिया। ध्यान रहे आप इसे अपोन में रखना। आप मैंने यहाँ पे ये लगा रखा है, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि ये लाइन है, ये अपोन में है, ठीक है। तो इसे आप अपोन में लेना। जब इसे आप अपोन में लोगे तो आपका आंसर यहाँ पे ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। चलो, तो अभी आपने देखा कि किस प्रकार हम लंबाई निकाल सकते हैं डी एन ए की। सिर्फ हमें ये पता हो कि नाइट्रोजन क्षारकों की संख्या कितनी है। यदि नाइट्रोजन क्षारकों की संख्या पता है तो हम लंबाई भी निकाल सकते हैं, इतना सा हमें पता है। और हमने इसी आधार पर ह्यूमन डी एन ए की लंबाई भी निकाल ली। एक द्विगुणित कोशिका में ह्यूमन डी एन ए की लंबाई कितनी निकाली हमने, दो पॉइंट दो मीटर। अब आप खुद सोच के देखिए कि एक ऐसी कोशिका जिसे आप देख नहीं सकते, उसके केंद्रक को तो आप सोच भी नहीं सकते, जिसके अंदर दो दशमलव दो मीटर लंबा डी एन ए है, इतना लंबा डी एन ए एक कोशिका के अंदर कैसे समाहित हो जाता है, इसे हम आगे देखेंगे। अभी मैं इसे इरेज कर रही हूँ, इसे हम देखेंगे पैकेजिंग में। हम देखेंगे कि डी एन ए की पैकेजिंग कैसे होती है, डी एन ए को कैसे एकोमोडेट किया जाता है एक कोशिका के केंद्रक में। कितना लंबा डी एन ए है, दो पॉइंट दो मीटर लंबा। अब कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें लगता है कि दो पॉइंट दो मीटर लंबा जो डी एन ए है ये कोशिकाएं, जितनी भी कोशिकाएं शरीर में है उन सबका मिलाकर है। ये बिल्कुल नहीं। ध्यान रखना है कि हमारी कोशिका में कितने डी एन ए हैं, कितने गुणसूत्र हैं, छियालीस। कितने गुणसूत्र हैं, छियालीस। तो छियालीस का कुल मिला के जितने भी गुणसूत्र हैं छियालीस गुणसूत्रों का मिलाकर ये लंबाई बताई गई है, कितनी है, दो पॉइंट दो। जैसे कि ये एक गुणसूत्र है, ये गुणसूत्र नंबर एक है, फिर ये गुणसूत्र नंबर दो है, ठीक है। ये सिंगल ही बना रही हूं मैं यहाँ पे, ये एक है, ये दो है, इस प्रकार से गुणसूत्र छियालीस गुणसूत्र है हमारे पास में, उनके जोड़े हैं, तो उन सबका मिला के कितना आ जाता है, दो पॉइंट दो मीटर। इतना आपको ध्यान रखना है बच्चों। यहाँ पर अगर मैं आपको एक क्वेश्चन दे दूं तो क्या आप उसे सॉल्व कर दोगे? मैंने यहाँ पे लिखा है कि किसी कोशिका के डी एन ए में, किसी कोशिका के डी एन ए में पाँच सौ नाइट्रोजन क्षारक जोड़े उपस्थित हैं, जोड़े उपस्थित हैं, ठीक है, उपस्थित है। इसका मतलब आप समझते हो ना, हिंदी में हम ऐसे लिखते हैं उपस्थित हैं शॉर्ट में, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि इसके अंदर न्यूक्लियोटाइड की संख्या कितनी है, इसके अंदर कितने नाइट्रोजन क्षारक हैं, कितने नाइट्रोजन क्षारक हैं, क्षारक की संख्या बतानी है।
ठीक है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड की संख्या बतानी है और डी एन ए में प्यूरीन की मात्रा बतानी है आपको, प्यूरीन की संख्या कितनी है, पायरिमिडीन की कितनी है, और आपको बताना है कि इसकी लंबाई कितनी है। यदि इसमें क्या है, पाँच सौ जोड़े हैं, पाँच सौ नाइट्रोजन क्षारक के जोड़े हैं, तो अब आप इसको देख के बताओ, करिए सोल्व। आप पहले सॉल्व करो फिर मैं बाद में सॉल्व करूंगी। पाँच सौ नाइट्रोजन क्षारक दिए हुए हैं, ठीक है। अब आपको लग रहा है कि यहाँ पे पाँच सौ नाइट्रोजन क्षारक के जोड़े हैं, युग्म हैं, तो न्यूक्लियोटाइड की संख्या बतानी है। एक न्यूक्लियोटाइड में कितना बेस पेयर होता है, एक ही होता है। तो अब यहाँ पे आपसे नाइट पूरे न्यूक्लियोटाइड पूछे कि उस डी एन ए में कितने न्यूक्लियोटाइड हैं, क्योंकि युग्म दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, युग्म, ठीक है ना, युग्म दिया हुआ है। तो आप इसको किससे मल्टीप्लाई करोगे, केवल एक न्यूक्लियोटाइड है, एक न्यूक्लियोटाइड है और आपको पाँच सौ युग्म में न्यूक्लियोटाइड की संख्या बतानी है, तो कितनी हो जाएगी, हजार हो जाएगी। यही आपका आंसर आया होगा, आया है ना, ये यही आंसर आया होगा आपका। क्षारक की संख्या बतानी है, केवल क्षारक की, तो क्षारक युग्म में कितने हैं, दो, क्षारक युग्म के जोड़े में कितने हैं, दो, मतलब पाँच सौ, ठीक। तो क्षारकों की संख्या कितनी हो जाएगी, ये भी कितनी हो जाएगी, हजार। I am sorry, glycosidic bond की संख्या बतानी है, तो जितने न्यूक्लियोटाइड है उतने ही क्या है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड है, तो इनकी संख्या भी कितनी हो जाएगी, हजार। प्यूरीन की संख्या कितनी है, तो पाँच सौ तो यहाँ पे प्यूरीन हो जाएंगे और पाँच सौ क्या हो जाएंगे, पायरिमिडीन। लंबाई, लंबाई कैसे निकालोगे, नाइट्रोजन क्षारक युग्मों के जोड़े की संख्या, ठीक है, बेस पेयर, बेस पेयर क्षारक युग्म किससे मल्टीप्लाई करोगे, तीन पॉइंट चार एंगस्ट्रॉम से मल्टीप्लाई करोगे, क्या निकल के आएगा, कैलकुलेट करो, आपका क्या निकल के आया, सत्रह सौ। क्या निकल के आया, सत्रह सौ। तो ये इस प्रकार से आपको क्वेश्चन सोल्व करने होंगे। ऐसे क्वेश्चन ही हमसे neet एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब कुछ और बातें यहाँ पे जान लेते हैं डी एन ए के पर्सपेक्टिव में। ये तो क्लियर हो गया आपको, ये हमारे एन सी ई आर टी के पॉइंट्स है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस बन चुके हैं इसमें से, क्वेश्चन आ चुके हैं इसमें से, इसलिए आपको ध्यान रखना है ये।
चलो, अब डी एन ए जो होता है, ये डी एन ए हमने दो प्रकार के डी एन ए देखे हैं। एक डी एन ए आपने देखा है जो कि डबल स्टैंडर्ड डी एन ए होता है, डबल स्टैंडर्ड डी एन ए जिसमें दो रज्जु होते हैं, और एक होता है सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए जिसकी अभी हमने बात करी है। सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए अभी हमने किस में देखा? वायरस में देखा। बोलो देखा है नहीं देखा? ठीक। और डबल स्टैंडर्ड डी एन ए में भी आपको दो प्रकार देखने को मिलेंगे। एक होता है सर्कुलर डी एन ए और एक होता है लीनियर डी एन ए। एक होता है लीनियर, लीनियर को क्या बोलते हैं? रेखीय। और सर्कुल को सर्कुलर को बोलते हैं वर्तुल, सर्कुलर को बोलते हैं वर्तुल प्रकार का डी एन ए। सर्कुलर डी एन ए ऐसा होता है, देखो ऐसा, ये सर्कुलर डी एन ए है। <coughs> लीनियर डी एन ए ऐसा होता है। हमारी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में आपको जो डी एन ए मिलेगा देखने को वो लीनियर डी एन ए मिलता है। जैसे हमारे अंदर जो डी एन ए है वो रेखीय डी एन ए है, ठीक है। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, यूकैरियोटिक सेल्स में, यूकैरियोटिक सेल में आपको कौन से प्रकार का डी एन ए देखने को मिलेगा? लीनियर प्रकार का डी एन ए। और अगर मैं प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात करूं, प्रोकैरियोटिक कोशिका, तो वहां पर आपको सर्कुलर प्रकार का डी एन ए मिलता है। जैसे कई बार मैं बैक्टीरिया पढ़ाती हूँ, अभी मैंने जब क्लास की शुरुआत करी थी फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था प्रोकैरियोटिक कोशिका के पास में कौन सा डी एन ए होता है, सिंगल होता है, डबल स्टैंडर्ड होता है और सर्कुलर होता है, राइट। तो मैंने यहाँ पे डबल स्टैंडर्ड बताया था, सर्कुलर बताया था और सिंगल बताया था। सिंगल से मेरा मतलब था कि वो कैसा है, हैप्लोइड है, अगुणित है। क्लियर। हमारे अंदर कैसा होता है, डिप्लोइड होता है, कैसा है, लीनियर है और डबल स्टैंडर्ड है। लेकिन यूकैरियोटिक कोशिकाओं में भी आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया का खुद का डी एन ए होता है, क्लोरोप्लास्ट का खुद का डी एन ए होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट इनके अंदर की जो अंदर की संरचना होती है लगभग लगभग प्रोकैरियोटिक के समान होती है। तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट का जो डी एन ए होता है वो भी कैसा होता है, डबल स्टैंडर्ड और सर्कुलर। तो प्रोकैरियोटिक के साथ साथ प्रोकैरियोटिक के साथ साथ माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, और क्या होगा? क्लोरोप्लास्ट, मतलब पर्णहरित लवक जो होता है क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी सर्कुलर प्रकार का डी एन ए देखने को मिलता है। क्लियर है ये ये कॉन्सेप्ट है, ये ध्यान रखने हैं। आगे कुछ और बातें हैं वो भी देख लेते हैं। बायोटेक के अंदर हम देखते हैं, बायोटेक में ये शब्द आता है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या होती है? पैलिंड्रोमिक क्रम, पैलिंड्रोमिक क्रम, ठीक है। अब ये पैलिंड्रोमिक क्रम क्या होता है? ये न्यूक्लियोटाइड का क्रम है, न्यूक्लियोटाइड का क्रम। और ऐसा क्रम, ऐसा क्रम जिसे आप किसी भी दिशा से पढ़ो या किसी भी सिरे से पढ़ो, वो एक ही पढ़ने में आएगा या एक ही एक ही उसका उच्चारण होगा, ठीक है। तो न्यूक्लियोटाइड का क्रम जिसे किसी भी सिरे से पढ़ा जाए, किसी भी सिरे से पढ़ा जाए, हमेशा वह हमेशा कैसा आता है? समान ही आता है, वह हमेशा समान ही आता है आता है। जैसे कि नमन, आपके सामने लिखा हुआ है नमन, ठीक है, आप में से किसी का नाम होगा नमन या नितिन, नितिन। देखो अब आप इस नाम को चाहो तो ऐसे पढ़ लो या ऐसे पढ़ लो, सीक्वेंस दोनों की एक जैसी है। आप चाहे इसे ऐसे पढ़िए या इस दिशा में पढ़िए, एक ही नजर आ रहा है। इसके अलावा मैडम, ठीक, तो इसे ऐसे पढ़ो या ऐसे पढ़ो, तो ये सीक्वेंस क्या है आपकी? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, जो कि आपकी बायोटेक में आएगा ये। अब पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस के अलावा और भी कुछ बातें हैं डी एन ए के लिए। क्या डी एन ए में रीनेचुरेशन होता है? क्या डी एन ए डीनेचर होता है, रीनेचर होता है? अरे इस पे तो क्वेश्चन भी आ चुका है बच्चों, तो आपको ये ध्यान देना है, इस पे क्वेश्चन भी बन चुके हैं। तो डी एन ए के अंदर डी एन ए के अंदर डी एन ए का डीनेचुरेशन क्या है? डीनेचुरेशन, देखो डी एन ए डबल स्टैंडर्ड होता है, ये हमें पता है कि डी एन ए क्या है, डबल स्टैंडर्ड है, और इनके मध्य हाइड्रोजन बॉन्ड उपस्थित है। ये दो रज्जु हैं और दोनों रज्जुओं के मध्य हाइड्रोजन बॉन्ड उपस्थित है। तो यदि इन्हें तापमान अधिक दे दिया जाए, अधिक तापमान दे दिया जाए, या फिर इन्हें क्षारीय माध्यम में डाल दिया जाए, क्षारीय माध्यम में इन्हें डाल दिया जाए, क्योंकि डीएनए अम्लीय होता है तो इसे क्षारीय माध्यम में डाल दिया जाएगा तो ये कैसा हो जाता है, डीनेचर। इसके हाइड्रोजन बंध, इसके हाइड्रोजन बंध क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। हाइड्रोजन बंध क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। तो डीएनए कैसा हो गया, डीनेचर हो गया। ये इस प्रकार से डीएनए के दोनों स्ट्रैंड क्या हो गए, अलग हो गए। डीएनए के जो बॉन्ड थे वो क्या हो गए, टूट गए। डबल बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है, तो उसमें से एक एक बॉन्ड क्या हो जाता है, टूट जाता है। तो इसे हम क्या कहेंगे, डीएनए का डीनेचुरेशन। अब क्या डीएनए रीनेचर भी हो जाता है? डीएनए का डीनेचर हो गया, ठीक है, डीएनए विकृत हो गया, तो क्या डीएनए वापस रीनेचर भी हो सकता है? अरे हाँ हो सकता है। कैसे होगा? डीएनए को यदि ऑप्टिमम तापमान दे दिया जाए या फिर कम तापमान दे दिया जाए, अगर डीएनए को कम तापमान दे दिया जाए तो डीएनए वापस कैसा हो जाएगा, रीनेचर हो जाएगा। ठीक, तो डीनेचर तो समझ में आ गया आपको। डीएनए डीनेचर किस पे होता है, अधिक तापमान पे और क्षारीय माध्यम पे। यदि डीएनए को उचित तापमान दिया जाए, यदि डीएनए को उचित तापमान आप दोगे और इसी के साथ साथ आप क्या दोगे, उसे उचित माध्यम दोगे, तो डीएनए वापस क्या हो जाएगा, रीनेचर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रीनेचर। मतलब डीएनए के जो बंध थे, डीएनए के हाइड्रोजन बंध वापस जुड़ जाएंगे, डीएनए के हाइड्रोजन बंध वापस जुड़ जाएंगे। इस प्रकार से डीएनए के अंदर डीनेचुरेशन और रीनेचुरेशन देखा जाता है। अब यहाँ पर डीएनए में मेल्टिंग पॉइंट भी कोई चीज होती है, मेल्टिंग पॉइंट भी होता है डीएनए का, ठीक है, डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट भी होता है। तो मेल्टिंग पॉइंट की बात कर रहे हैं, है ना, मेल्टिंग पॉइंट जिसे हम टीएम से रिप्रेजेंट करते हैं। तो डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? देखो, वह तापमान, वह तापमान जिस पर जिस पर डीएनए का डीएनए का पचास प्रतिशत, केवल पचास परसेंट, कितना, केवल और केवल पचास परसेंट आकुंडलन हो जाता है। क्या हो जाता है? आकुंडलन हो जाता है।
वही डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट होता है। ठीक है, जिस तापमान पे डीएनए का क्या हो जाए, आकुंडलन हो जाए, लेकिन पचास परसेंट, केवल और पचास परसेंट, तो उसे ही क्या बोलते हैं हम, डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट। तो डीएनए का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा किसका होता है? ऐसे डीएनए जिनके पास में सी जी ज्यादा है, जिनके पास सी जी ज्यादा होता है या जीसी बॉन्ड ज्यादा होता है। ऐसे लिखूं या ऐसे लिखूं, बात तो एक ही है। तो जीसी बॉन्ड, जीसी बॉन्ड जिसमें ज्यादा होते हैं, एटी बॉन्ड जिसमें कम होते हैं, उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज्यादा होता है। किसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा? जिसमें जी सी ज्यादा होंगे। ऐसा डीएनए जिसमें जीसी ज्यादा होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, ज्यादा होगा। इतना क्लियर हुआ आपको? तो आज हमने कितनी सारी चीजें देखी हैं। आज हमने डीएनए के विन्यास के बारे में देखा है, बी डीएनए पता लग गया आपको कि बी डीएनए कैसा होता है, दक्षिणावर्त उसका घूर्णन होता है। फिर मैंने आपको बताया कि इसके विपरीत जेड डीएनए भी होता है जिसका घुमाव वामावर्त होता है। और जिस डीएनए की हम बात कर रहे हैं वो कौन सा डीएनए है, बी डीएनए है। बी डीएनए में कुंडलन होता है, एक कुंडलन की लंबाई कितनी होती है, चौंतीस एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और इसमें डीएनए का व्यास कितना होता है, बीस एंगस्ट्रॉम। हमने अलग अलग कोशिकाओं के अंदर क्षारक युग्मों की संख्या भी देखी, ठीक है, और उस संख्या के आधार पर हमने डीएनए की लंबाई का पता भी लगाया। डीएनए के कई सारे विशिष्ट गुण भी हमने देखे, कौन कौन से हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होती है, डीएनए में डीनेचुरेशन होता है, रीनेचुरेशन होता है, डीएनए का अपना मेल्टिंग पॉइंट होता है। ये सारे टॉपिक हमने आज की क्लास में कवर किए हैं। अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ में। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा पूरा का पूरा, और आप इसे अपने नोटबुक में नोट करते हुए चलो, ठीक है। Thank you.